प्रातः स्मरामि गणनाथ मनाथ बंधुम सिंदूर पूर परिपूरित गंड युग्मम उद्दंड विघ्न परिखंडन चंड दंड माखंडलादि सुरनायक वृंद वंद्यम। भगवान श्री गणेश को सुरनायक कहते हैं, देवताओं का नेता। भगवान श्री गणेश का प्रातःकाल स्मरण करके जो लोग ओम गण गणपतये नमः इस मंत्र का एक माला जप करते हैं, उनके जीवन में कभी विघ्न उपस्थित नहीं होते हैं।
आपके जीवन की सात अलग अलग परेशानियां सात अलग अलग तरह के तिलक लगाने भर से ही दूर हो सकती हैं। आपके माथे पर लगा तिलक न सिर्फ आपकी सुंदरता बल्कि प्रतिष्ठा को भी बढ़ा भी बढ़ाता है। और सप्ताह में सात अलग अलग दिन सात अलग अलग तरह के तिलक आपकी किस्मत को किस तरह से चमका सकते हैं, यही आज Kaalchakra में पूरे एक घंटे ध्यान से देखने पर आपको पता चल जाएगा, क्योंकि pandit जी आज इसी विषय पर बात करेंगे।
छब्बीस फरवरी दो हज़ार चौदह, दिन बुधवार। आज फाल्गुन कृष्ण पक्ष की द्वादशी तिथि है, जो रात में आठ बजकर इकतालीस मिनट तक रहेगी। उत्तराषाढ़ नक्षत्र है, जो रात में बारह बजकर बीस मिनट तक रहेगा। आज राहु काल दोपहर बारह बजे से डेढ़ बजे तक है। आज नया वस्त्र धारण करने का, कारोबार शुरू करने का और मकान के गृह प्रवेश का दिन में एक बजकर एक मिनट के बाद मुहूर्त है।
तो आज के दिन के कौन कौन से शुभ मुहूर्त हैं pandit जी ने आपको बता दिए हैं। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं आगे। सप्ताह में सात दिन होते हैं, तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं सोमवार और मंगलवार से। आखिरकार इन दो दिनों में हमें कौन सा तिलक अपने माथे पर लगाना है और माथे पर लगाकर घर से बाहर निकलना है, ताकि जिस भी कार्य के लिए हम जा रहे हैं वो कार्य शुभ हो, वो कार्य पूर्ण हो, उस कार्य में हमें सफलता मिले। pandit जी दो दिन सप्ताह के पहले शुरुआती दिन सोमवार और मंगलवार।
चंदनम वंदते नित्यम पवित्रम पापनाशनम आपदम हरते नित्यम लक्ष्मीर्वसतु सर्वदा। आपदम हरते नित्यम, चंदन यदि आपके मस्तक पर लगा हुआ है तो ये आपत्तियों का, आपके जीवन में आने वाली विपत्तियों का शमन करता है। आपके जीवन में आने वाली विपत्तियों का शमन करता है और हर प्रकार से जीवन में मंगल और कल्याण करता है। इसी क्रम में मैं बताना चाहूंगा कि सोमवार का दिन भगवान शिव औढरदानी का दिन है। सोमवार का स्वामी ग्रह चंद्रमा है।
तो सोमवार के दिन मन बहुत कुछ प्रभावित होता है। ऐसे में मन को काबू में रख करके दिमाग को संतुलित बनाए रखने के लिए और अपने स्वभाव को शांत बनाए रखने के लिए सफेद चंदन का तिलक लगाना चाहिए। सफेद चंदन का अभिप्राय है मलयागिर चंदन से। यदि मलयागिर चंदन घिस करके सोमवार के दिन माथे पर लगाया जाए तो निश्चित रूप से इससे मानसिक शांति मिलती है और भाग्योदय भी होता है। सोमवार को विभूति या भस्म भी लगा सकते हैं। देवी भागवत में विभूति और भस्म लगाने की बड़ी महिमा कही गई है, लेकिन सोमवार के दिन यदि आप विभूति या भस्म धारण कर रहे हैं तो सुबह भस्म को गीली करके अपने माथे पर लगाएं, लेकिन शाम को सूखी भस्म माथे पर लगाने का शास्त्र सम्मत विधान है। मंगलवार को हनुमान जी का दिन माना जाता है और मंगलवार का जो स्वामी ग्रह है वो मंगल ग्रह है। मंगलवार के दिन लाल चंदन या चमेली के तेल में घुला हुआ सिंदूर का तिलक माथे पर लगाना चाहिए। इस तिलक से जहां ऊर्जा और कार्यक्षमता की वृद्धि होती है, वहीं मन की हर प्रकार की उदासी भी दूर हो जाती है और दिन मंगलकारी हो जाता है।
तो कैसे आप सोमवार और मंगलवार को बेहतर बना सकते हैं, कैसे अपने अधूरे कार्य पूरे कर सकते हैं, किस तरह से तमाम तरह के कार्यों में सफलता पा सकते हैं मात्र तिलक लगाकर, ये अभी आपने जाना। लेकिन अगर हम बात करें बुधवार की, तो वही सप्ताह में बुधवार के दिन सूखे सिंदूर का तिलक कैसे आपकी किस्मत को बदल सकता है, जानेंगे pandit से थोड़ी देर में। लेकिन अभी रुक कर लेते हैं राशियों का। दैनिक राशिफल में शुरुआत करते हैं पहली राशि से, जो कि है मेष राशि। जानते हैं कि Aries के लिए कैसा रहने वाला है आज का दिन।
आज मेष राशि के जातकों का दिन मिला जुला फल देने वाला है। जहां परिवार का सुख और सहयोग आपको प्राप्त होगा, वहीं आपके दाम्पत्य जीवन में भी अनबन की संभावना बनेगी। स्वास्थ्य में गिरावट देखी जाएगी। आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति सतर्क रहना चाहिए और मित्रों और भाइयों का आपको पूरा सहयोग प्राप्त होगा। आज आपको चाहिए कि आप हनुमान चालीसा का पाठ जरूर करें। जय मां विंध्यवासिनी।
बढ़ते इसी के साथ वृषभ राशि की ओर, जानते हैं कि Taurus के लिए कैसा रहने वाला है आज का दिन।
आज वृषभ राशि के जातकों को चाहिए कि अपने आय व्यय के संतुलन को ठीक ढंग से रखें, वरना आर्थिक संकट, पैसे का संकट खड़ा हो सकता है। मित्रों के साथ आज आपकी यात्रा पर जाने का पूरा पूरा योग बना हुआ है और यदि आप विद्यार्थी हैं तो प्रतियोगी परीक्षा में आपका प्रदर्शन अच्छा रहेगा। माता का आशीर्वाद आज आपके साथ रहेगा। आज आपको चाहिए कि दुर्गा जी की उपासना करें। जय मां विंध्यवासिनी।
बढ़ रहे हैं इसी के साथ मिथुन राशि की ओर, जानते हैं कि Gemini के लिए कैसा रहने वाला है आज का दिन।
आज मिथुन राशि के जातकों को बताना चाहूंगा कि आज आपको आमदनी के नए नए रास्ते मिलेंगे। स्वास्थ्य पर थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत है, वरना परेशानी बढ़ सकती है। और बच्चों से जुड़ी हुई यदि कोई समस्या है तो उसका समाधान आज आपको मिल जाएगा। आपका वैवाहिक जीवन सुखी रहेगा। आज आपको चाहिए कि ओम बुम बुधाय नमः का जप करें। जय मां विंध्यवासिनी।
बारी आ गई है इसी के साथ कर्क राशि की, जानते हैं कैंसेरियंस के लिए कैसा रहने वाला है आज का दिन।
आज कर्क राशि के जातकों के लिए दिन बहुत ही अच्छा है, जहां आपको व्यवसाय में बहुत अधिक फायदा होने की संभावना है, वहीं भाइयों और मित्रों का आपके साथ पूरा पूरा सहयोग भी बना रहेगा। परिवार में आपके खुशी का माहौल होगा और पूजा पाठ और धर्म कर्म में आपका समय व्यतीत होगा। आपको चाहिए कि दुर्गा जी की उपासना करें। जय मां विंध्यवासिनी।
चलिए इसी के साथ बढ़ते आगे, बात करते हैं बुधवार और गुरुवार की। सप्ताह के ये जो दो दिन हैं, अगर यदि आप किसी भी कार्य पर निकल रहे हैं, चाहते हैं कि आपका जो भी कार्य है वो शुभ हो जाए, तो बुधवार को और गुरुवार को आपको अपने माथे पर किस तरह का तिलक लगाना है ताकि आपका सोया हुआ भाग्य जाग जाए, आइए जानते हैं। pandit जी, सबसे पहले बुधवार के लिए बताइए।
प्रातः स्मरामि गणनाथम अनाथ बंधुम सिंदूर पूर परिपूरित गंड युग्मम उद्दंड विघ्न परिखंडन चंड दंड माखंडलादि सुरनायक वृंद वंद्यम। बुधवार भगवान गणेश का दिन है। बुधवार के अधिष्ठात्री देवता भगवान श्री गणेश हैं। इस दिन का जो स्वामी ग्रह है वो बुध ग्रह है। बुध ग्रह नपुंसक ग्रह है। ग्रहों में इसको राजकुमार भी माना जाता है। बुधवार के दिन सूखे सिंदूर का तिलक लगाना चाहिए, लेकिन यहां ध्यान देने योग्य बात यह है कि सिंदूर पीला वाला ही लगाना चाहिए, लाल वाले सिंदूर की कोई मान्यता नहीं है। इस तिलक से जहां आपकी बौद्धिक क्षमता का विकास हो सकता है, वहीं दिन भी आपके लिए शुभकारी रहेगा। गुरुवार को बृहस्पतिवार भी कहते हैं।
देवगुरु बृहस्पति देवताओं के गुरु हैं। इस दिन के देवता ब्रह्मदेव हैं। स्वयं ब्रह्मा बृहस्पतिवार के अधिष्ठात्री देवता हैं और गुरुवार का बृहस्पति ग्रह स्वामी है। गुरुवार को पीला या सफेद मिश्रित पीला रंग प्रिय है। तो इस दिन आपको चाहिए कि पत्थर पर मलयागिर चंदन जो सफेद होता है उसे केसर के साथ घिसें और बाद में उसे देवताओं को लगा करके अपने माथे पर लगाना चाहिए। अगर केसर संभव नहीं है तो हल्दी या गोरोचन का तिलक भी लगा सकते हैं। इससे मन में पवित्रता आती है और एक सात्विक विचारों का उदय होता है। यह तिलक करना आपके जीवन को, आपके दिन को जहां अच्छा बनाता है, वहीं परेशानियां भी समाप्त होती हैं और चिरंजीवी दीर्घायु जीवन की प्राप्ति होती है।
इसी चर्चा को आगे भी बढ़ाएंगे, बहुत कुछ जानना बाकी है, लेकिन फिलहाल रुख करते हैं अगली राशि का जो कि है सिंह राशि। जानते हैं कि Leos के लिए कैसा रहने वाला है आज का दिन।
आज सिंह राशि के जातक जो भी यात्रा करेंगे उसमें निश्चित रूप से मनोकामना पूरी होगी, लाभ मिलेगा। आज सिंह राशि के जातकों का स्वास्थ्य थोड़ा सा बिगड़ सकता है, इसलिए आज अपने खान पान पे, रहन सहन पर आपको सतर्कता बरतनी चाहिए। यदि आप विद्यार्थी हैं तो आपके लिए दिन अच्छा है। आज आपको शिक्षा के क्षेत्र में पूरी सफलता मिलेगी और बच्चों से जुड़ी हुई यदि कोई समस्या है आपके जीवन में तो उसका भी समाधान आपको मिलेगा। आज आपको चाहिए कि ओम घृणि सूर्याय नमः इस मंत्र का आप एक माला जप जरूर कर लें। जय मां विंध्यवासिनी।
बढ़ते इसी के साथ कन्या राशि की ओर, जानते हैं कि Virgos के लिए कैसा रहने वाला है आज का दिन।
आज कन्या राशि के जातकों को अपने क्रोध पर नियंत्रण रखना चाहिए। आज कहीं इनसे आपको धन प्राप्ति का भी योग बन रहा है। ये पैसा आपका ही होगा, रुका हुआ पैसा है। अगर आप एक्सपोर्ट या इंपोर्ट के व्यवसाय में हैं तो निश्चित रूप से अगर आप एक्सपोर्टर हैं तो आपको विदेश से ये पैसा आज मिलने का पूरा पूरा योग बना हुआ है। पिता का सुख और सहयोग प्राप्त होगा। पूजा पाठ और धर्म कर्म में आपकी रुचि बढ़ेगी। आज आपको चाहिए कि भगवान शिव का दूध से अभिषेक करें। जय मां विंध्यवासिनी।
चलिए खास तौर पर उन दर्शकों के लिए मेष से लेकर कन्या राशि वालों का दैनिक राशिफल एक बार फिर से जानते हैं। pandit जी बताइए।
आज मेष राशि के जातकों का दिन मिला जुला प्रभाव देने वाला है।
जहां आपको परिवार का सुख और सहयोग प्राप्त होगा, वहीं आपके जीवन साथी से छोटी सी बात पर अनबन हो सकती है। आज आपके स्वास्थ्य में गिरावट की भी संभावना है, इसलिए आप अपने दिनचर्या पर ध्यान अवश्य दें। मित्रों और भाइयों का आपको सहयोग मिलेगा, जिससे आपकी परेशानी कम होगी। आज आपको चाहिए कि हनुमान चालीसा का पाठ करें। जय मां विंध्यवासिनी। इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए वृषभ राशि के जातकों को बताना चाहूंगा कि आज आप अपने आमदनी और खर्चे पर ध्यान रखें। खर्च की अधिकता के कारण आर्थिक परेशानी उत्पन्न हो सकती है। आज आपके मित्रों के साथ आपके यात्रा का योग बन रहा है और यह यात्रा पूर्ण रूपेण मनोरंजक होगी। प्रतियोगी परीक्षा में आपका प्रदर्शन अच्छा रहेगा। मां का सुख और मां का आशीर्वाद आपके साथ रहेगा। आज आपको चाहिए भगवती दुर्गा की उपासना करें। जय मां विंध्यवासिनी। मिथुन राशि के जातकों को बताना चाहूंगा कि आज आपके जीवन में आमदनी के नए रास्ते खुलेंगे। स्वास्थ्य पर आज ध्यान देने की आवश्यकता है। ग्रहगोचर स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है। बच्चों से जुड़ी हुई यदि कोई समस्या है तो उसका समाधान मिलेगा। आपका वैवाहिक जीवन निसंदेह सुखी होगा। ओम मुंग बुधाय नमः का जप करें। जय मां विंध्यवासिनी। कर्क राशि के जातकों के लिए आज का दिन बहुत ही अच्छा है। निश्चित रूप से यदि आप व्यापारी हैं तो आपको व्यवसाय में लाभ मिलेगा और भाइयों और मित्रों का सहयोग भी रहेगा। परिवार में पूरा पूरा खुशी का माहौल होगा। पूजा पाठ और धर्म कर्म में आपकी रुचि बढ़ेगी। आज आपको चाहिए कि दुर्गा जी की पूजा करें। जय मां विंध्यवासिनी। सिंह राशि के जातकों को बताऊंगा कि आज आप यात्रा करेंगे तो निश्चित रूप से लाभ में रहेंगे, लेकिन स्वास्थ्य में गिरावट देखी जा सकती है। दिनचर्या पर ध्यान देने की जरूरत है। प्रतियोगी परीक्षा में आपका प्रदर्शन अच्छा होगा और अगर बच्चों से जुड़ी हुई कोई समस्या है तो वो समाप्त होगी। आज आपको चाहिए सूर्य का तंत्रोक्त मंत्र ओम घृणी सूर्याय नमः का एक माला जप कर लें। जय मां विंध्यवासिनी। कन्या राशि के जातकों को बताना चाहूंगा कि आज आपको अपने क्रोध पर नियंत्रण रखना है, वरना दुश्मनों की फौज बढ़ जाएगी। आज कहीं से धन भी आपको प्राप्त हो सकता है। पिता का सुख और सहयोग आपको प्राप्त होगा। पूजा पाठ और धर्म कर्म में आज आप अपना समय व्यतीत करेंगे। आज आपको चाहिए भगवान शिव का जलाभिषेक करें, निश्चित रूप से आपका कल्याण होगा। जय मां विंध्यवासिनी।
तो ये था मेष से लेकर कन्या राशि वालों का दैनिक राशिफल। चलिए बढ़ते आगे, बात करते हैं शुक्रवार और शनिवार की। जानते हैं कि शुक्रवार और शनिवार के दिन कौन सा तिलक लगाकर अगर हम घर से निकल रहे हैं तो हमारा दिन जो है वो शुभ होगा और कार्य जो है वो पूर्ण होगा। pandit जी बताइए।
देखिए, शुक्रवार का दिन भगवान श्री हरि विष्णु की वामांगिनी धर्मपत्नी लक्ष्मी का है। वैसे इस दिन का अधिपति ग्रह जो है वो शुक्र है। दिव्यांगना वाहन वस्तुभूषा चिंता तुकार्या भृगुणा बुधेंद्र। शुक्र को ज्योतिष शास्त्र में स्त्री ग्रह मानते हैं और शुभ ग्रह भी मानते हैं। सभी देवियां, जितनी देवियों के नाम आप जानते हैं या जो आप नहीं जानते हैं, शास्त्रों में वर्णित हैं, सभी देवियों का दिन शुक्रवार का ही दिन है। इस दिन लाल चंदन लगाने से जहां तनाव दूर होता है, वहीं इससे भौतिक सुख सुविधाओं की भी वृद्धि होती है। इस दिन आप सिंदूर भी लगा सकते हैं, वो भी आपके लिए लाभकारी होगा। लेकिन शक्ति के जो आराधक हैं, भगवती दुर्गा और उनके स्वरूप की जो लोग पूजा करते हैं, उनको चाहिए कि भगवती दुर्गा को सिंदूर समर्पित करने के बाद अपने माथे पर भी सिंदूर का टीका लगाएं। लेकिन ध्यान रखें, चाहे आपके घर में चित्र हो या देवी की प्रतिमा, यदि आप पुरुष हैं तो देवी के माथे पर आपको सिंदूर नहीं लगाना चाहिए। आपको सिंदूर सिर्फ उनके चरणों पे लगाना चाहिए, उसके बाद अपने माथे पर लगाना चाहिए। लेकिन यदि आप युवती हैं, महिला हैं, तो आप सिंदूर माता को सप्रेम भेंट कर सकती हैं, उनके माथे पर आप सिंदूर लगा सकती हैं, उसके बाद में स्वयं सिंदूर धारण करेंगी तो इससे आपको अखंड सौभाग्यवती होने का वरदान मिलेगा और आपके पति को आपके जीते जी कभी किसी प्रकार का संकट नहीं आएगा। तो शनिवार को भैरव, शनिदेव और यमराज का दिन माना जाता है। इस दिन के ग्रह स्वामी शनिदेव हैं। शनिवार के दिन विभूति अर्थात राख, भस्म या लाल चंदन लगाना चाहिए, जिससे भैरव जी प्रसन्न होते हैं और किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं होने देते हैं। खास करके जो लोग भैरव की उपासना करते हैं उन लोगों के जीवन में अभिचार, मारण, मोहन, उच्चाटन, वशीकरण, स्तंभन और विद्वेषण, ये जो खटकर्म की तांत्रिक क्रियाएं हैं, ये क्रिया किसी को प्रभावित नहीं करती है। जीवन सुरक्षित रहता है, इसमें कोई संदेह नहीं।
चलिए इसी के साथ रुख करते हैं अगली राशि का, जो कि है तुला राशि। जानते हैं कि लिब्रन्स के लिए कैसा रहने वाला है आज का दिन।
आज तुला राशि के जातकों के दिन की शुरुआत किसी अच्छे काम से हो चुकी है। बिजनेस में थोड़ा सा आज घाटा होने की संभावना है, लेकिन यदि कोई यात्रा आप व्यवसाय के लिए करेंगे तो यात्रा आपके लिए लाभकारी होगी। परिवार का सुख और पारिवारिक जनों का सहयोग भी आपको मिलेगा। आज आपको चाहिए महालक्ष्मी की पूजा करें। जय मां विंध्यवासिनी।
बढ़ते हैं वृश्चिक राशि की ओर, जानते हैं स्कॉर्पियंस के लिए कैसा रहने वाला है आज का दिन।
आज वृश्चिक राशि के जातकों के स्वास्थ्य में गिरावट देखी जाएगी। धन हानि का योग बन रहा है, लेकिन इस सब के बावजूद आत्मविश्वास और पराक्रम आपका बढ़ा रहेगा। आमदनी में थोड़ा सा कमी हो सकती है। आज आपको चाहिए कि ओम अंग अंगारकाय नमः का जप करें। जय मां विंध्यवासिनी।
बारी आ गई है धनु राशि की, जानते हैं Sagittarius के लिए कैसा रहेगा आज का दिन।
आज धनु राशि के जातकों के स्थानांतरण ट्रांसफर का योग बन रहा है। आमदनी के नए रास्ते खुलेंगे। आज औषधि अर्थात दवाई पर आपका खर्च हो सकता है। आज आपकी सोच सकारात्मक रहेगी। आज आपको चाहिए कि भगवान श्री हरि विष्णु की उपासना करें। जय मां विंध्यवासिनी।
आखिरकार रविवार के दिन को शुभ बनाने के लिए हमें कौन सा तिलक लगाना चाहिए, आइए जानते हैं। pandit जी बताइए।
देखिए, रविवार का दिन भगवान श्री हरि विष्णु और भगवान सूर्य का दिन होता है। कहते हैं कि सूर्य पृथ्वी के प्रत्यक्ष देवता हैं। तो रविवार के अधिपति ग्रह सूर्य हो गए, ये आपको पता है। ग्रहों के भी राजा भगवान भास्कर भगवान सूर्य हैं। इस दिन लाल चंदन या हरी चंदन लगाना शुभकारी माना जाता है। भगवान श्री हरि विष्णु की कृपा रहने से जहां मान सम्मान की वृद्धि होती है, वहीं सूर्य के लिए उपाय करने से मन में निर्भयता आती है और डिप्रेशन जैसे रोगों से पूर्ण रूपेण मुक्ति मिलती है।
आइए इसी के साथ रुख करते हैं मकर राशि का, जानते हैं कि Capricorns के लिए कैसा रहने वाला है आज का दिन।
आज मकर राशि के जातकों का हर काम में मन लगेगा। धन लाभ के योग बन रहे हैं। मित्रों और रिश्तेदारों का भी सहयोग प्राप्त होगा। प्रतियोगी परीक्षा में आप सफल रहेंगे। कुत्ते को रोटी खिलाएं। जय मां विंध्यवासिनी।
मकर के बाद बारी आती है कुंभ राशि की, जानते हैं Aquarius के लिए कैसा रहने वाला है आज का दिन।
आज कुंभ राशि के जातकों को परीक्षा में सफलता मिलेगी। आज की गई यात्रा से आपको लाभ मिलेगा और पिता के सहयोग से बिगड़े हुए काम भी बन जाएंगे। जीवन साथी से मतभेद हो सकता है। हनुमान जी की पूजा करें। जय मां विंध्यवासिनी।
राशि में अगली राशि है मीन राशि। जानते हैं कि Pisces के लिए कैसा रहने वाला है आज का दिन।
आज मीन राशि के जातकों के खर्चे अचानक बढ़ सकते हैं। व्यय की अधिकता बनी रहेगी। समाज में आपका मान सम्मान और रुतबा भी बढ़ेगा। निश्चित रूप से आज आपके अधिकार क्षेत्र में भी वृद्धि होगी। सरकार से लाभ मिलने की पूरी पूरी संभावना बनी हुई है और जीवन साथी का भी आज आपको सहयोग प्राप्त होगा। आपको चाहिए कि ओम नमो भगवते वासुदेवाय, यह भगवान श्री हरि विष्णु का द्वादशाक्षर मंत्र है। इस मंत्र का एक माला आप जप अवश्य कर लें। जय मां विंध्यवासिनी।